नमस्कार दोस्तों कोटी लेगलासेट की यूटूब चैनल में फिर साहब का स्वागत है आज हम मात्रका भाग सेकिंड जो हमने मात्रक पढ़ा था उसमें हमने देखा था कि मात्रक हमने पास तीन परकार के थे एक तो सब्सक्राइब का संसोधित में परिवर्थित रूप जो देखा होता है ऐसा ही पढ़नाली जिसका माप तोल का मुख्याले सेवरेस नमक सेर में वहां पर ही मीटिंग हुई थी ताकि कि एक इस परकार की पढ़नाली की वह गोशित किया जाए जो अंतराश्ट इस्तर पर क्यो लुमिनेंस इंडेंसिटी जो ती तीवर्ता को जोड़ा गए जिसका हमारे पास मात्रक है केंडला तो अब हम करते हैं उसके अगला भाग हमने कहा था अन्य में तो पुर्ण मात्रक देखेंगे कुछ इंपोर्टेंट जो यूनिट्स हैं उनके बारे में देखेंगे तो अ करली ऴात तो सबसाइजी सवाल आता पर कास वरस क्या मा gustaría कहा है तो हम कहता है धूरी मापने कहा यानिक inhale डिूरइ बीस उवन्हारों के बीच में उनकी मापता है वहामने क्या क्या तो दूर्य नोबब यह शुटेंगे तो गरों आ भी एक नहीं कही हुए है दूरी यह और समापने कही नहीं है दूरी मापने कही है तो पार कंष वर्स का अर्थ क्या होता है एक पर वर्स यदि की पर्कास की त हिरण की चाल कितने होती यह तो दूरी तो दूरी बराबर आपके जानत और डिस्टेंस बराबर दूरी बराबर क्या होता भई चाल गुणा समय चाल इंटू समय तो चाल तो तीन गुणा दसकी गात आट है और समय एक वर्स महलब तीन सो पेंसट दिन एक दिन का मतलब कितना हो गया भई 24 गंटे और एक गंटे में 60 मिनट और एक मिनट में 60 सेकंड इनको मल्टिप्लाइ करेंगे तो हमर पास रिजल्ट आ जाएगा जो परकास की केंड़ दवार एक वर्स में तेगी दूरी है हम इस रिजल्ट को डाइरेक्ट नोट क्या करते हैं सिधा लिखेंगे एक लाइट इयर यानि कि परकास वर्स बराबर 9.4 छे इंटू 10 की गात 15 मिटर आप देखना ध्यान से हैं 10 की गात 3 हमने क्या लिखा था किलो 10 की गात 3 किलो लिखा तो 9.4 छे इंटू मैं इसको ऐसे भी लिख सकते हूँ 10 की गात 12 गुणा 10 की गात 3 ये भी क्या गया पहमाराँ मिटर में बराबर क्या होगे वे 9.4 छे इंटू 10 की गात 12 10 की गात 3 क्या गया था किलो तो ये हमार पास हो जाएगा किलो मिटर 9.4 छे इंटू 10 की गात 12 किलो मिटर अब ये भी परसन पुछा गया एक ये मान भी पुछा गया एक बार और पुछा गया किसके नजदीग है option देते 10 की गाथ 14, 10 की गाथ 15, 10 की गाथ 16, 10 की गाथ 17 तो 9.46 है ये nearby कहां पर आजाता है भाई nearly equal to आजाता 10 और यदि ये 10 बन जाता है ये 10 की गाथ 15 है तो 10 की गाथ 1 into 10 की गाथ 15 क्या जाएगा भाई 10 की गाथ 16 तो ये nearby किस के होगे 10 to the power 16 तो एक परकास वर्स 10 की गाथ 16 मिटर के सब से नजदीग है यानि 9.46 into 10 की गाथ 15 मिटर उसका exact answer है ये होता हमारे पास परकास वर्स क्या माप नहीं कही हुई है दूरी कौसी दूरी खगोली दूरी परकास वर्स कहते किसे हैं एक वर्स में परकास की कीरण द्वारा तही के की दूरी क्या कहलाती है परकास वर्स नेक्स्ट आता है हमारे पास खगोली मात रख खगोली मात रख यानिकी astronomical unit खगोली मात रख astronomical unit अब ये किसे केते हैं देखो के हम जानते हैं सबी गरे परत्वी के चारों और चकल लगते हैं यानि कि दिर्ग वर्ताकार का गहरहें का मतलब यह होता है, कि कहीं पर आपके बीच में दूरी कम रेगी पर कहीं पर दूरी क्या रहे जाए загाएगी ज्यादा, तो यह nature क्या क्या आपका? elliptical nature क्या लाएगा, हम जानते हैं elliptical nature में यह दूरी तो आपके पास क्याएगी ज्यादा और यह दूरी से क्या जाएगी आपके पास कम आ जाएगी अब देखो कि जब यहां पर पढ़ती होगी तब तो यह सबसे ज़्यादा दूरी पर है यहां पर होगी तो दूरी कम है यहां पर मज्य मा जाएगी, यहां पर वापस घटेगी, यहां पर घट जाएगी, फिर आगे बढ़ जाएगी, इस परकार चलेगा तो इस परकार के जब घटी होगी तो एक कभी हर दिन दूरी में परिवर्तन हो रहा है जब हर दिन दूरी में परिवर्टन होता था हम हमें से क्या लगते हैं ओस्तदूरी तो खगोली मात्र यानि एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट क्या कहते हैं सूरिय तथा परतुई के बीच एक वर्स की ओस्तदूरी खगोली मात रखे लाता है एक वर्स की ओस्तदूरी यहाँ पर जो मान आता हुआ है 1.49 into 10 to the power 11 meter 1.49 into 10 to the power 11 meter, 11 meter तो इसकी गात 11 meter है यह हमार पास एक खगोली मात रखे है तो एक खगोली मातर किसे कहते हैं सूरिय तता परकास सूरिय तता परत्वी के बीच एक वर्स की ओस्तदूरी खगोली मातर कहलाते है इस्ट्रोनोमिकल यूनिट कहलाती है तो यह हमार पास हमने देख लिए परकास वर्स दूसरा देख लिए हमने खगोली मातर तीसरी बात आती है Next हमारे पास वो है पार सेख पर्लेल सेकेंड पार सेख अब पार सेख किसे केते हैं देखो एक बात ज्यान से हैं यहां पर पर्त्विये यहां पर सूरिये जब मैं यहां पर केंदर मान के एक चाप काटूंगा आर्क तो इस चाप पर यह दोनों आ जाएंगे और इन दोनों के 20 की दूरी कहलाएगी एक astronomical unit तो यहां जो एंगल बनेगा वो एंगल है हमार पास ठीटा 1 अब मैंने यहां के अंदर मान के इनके एक चाप काटा है तो यह एंगल बनेगा ठीटा 2 इसी परकार में दूर जाके एक और एंगल बनोगे काटंगा है तो आपके जो भी एंगल आईगा आप इतना सा ज्यान से देख पा रहे हैं कि ठीटा 1 बड़ा है उसके बाद ठीटा 1 से ठीटा 2 छोटा है, ठीटा 2 से ठीटा 3 छोटा है, तो जितना दूर जाके आप एंगल बनाओगे, कौन उतना ही छोटा होता है, तो परसन हमार पास यहां पर यह है, कि कौन की छोटी कई कै, कौन की सबसे छोटी कई, कौन की सबसे छोटी कई, यह नहीं कि सबसे छोटी कई, य क्यूंकि एक डिगरी बराबर होता है 60 मिनट और एक मिनट बराबर है 60 सेकंड जब सब से चोटी ने यानिक यहां पर एक सेकंड का कॉन बनेगा तो यहां से परत्वी के बीच की दुमले परत्वी से इसके इंदर के बीच की दूरी एक पार से कहलेगे यह दूरी एक पार्सेक है यानि कि जिस बिंदू पर केंदर पर एक सेकंड का कौन बने और चाब द्वारा सूर यह तता परती को दोनों को काटा जाता है तो जो तिर्जिया की लंबई होती है वो एक पार्सेक होती है जो यहाँ पर सबसे चोटा कौन बनता होता है एक सेकेंड का कौन की सबसे चोटी कहीं कौन सी होती है सेकेंड पार सेक के बारे में और क्या आता है दूरी तो मापता ही है लेकिन सबसे बड़ा दूरी मापने का सबसे बड़ी कही दूरी मापने की सबसे बड़ी कई यह दूरी मापने की सबसे बड़ी कई है तो पार्स एक दूरी मापने की सबसे बड़ी कई है और कौन की सबसे छोटी कई है हमार पास याद रखना सेकिंड है तो यह कन्फूज ना था था समय की सबसे छोटी कई क्या है समय की सबसे चोटी कई समय की सबसे चोटी कई समय की सबसे चोटी कई होती है सेक एक सेकंड बराबर दसकी गात आठ सेक तो समय की सबसे चोटी कई होती है हमार पास सेक पार सेक, दूरी मापने की सबसे बड़ी कई होती है पार सेक समय मामनिक सब से चोटी गए second कौन मामनिक सेक होती है तो अब ये थो मैं ओंने दिए एलिए पारसेग है इसका मान क्या हए एक पारसेख बरापर दो परकार का परसना होता है एक तो होता है 3.26 इंटू परकास वर्स यहनी कि light year और दूसरा जो मान लिखा जाता है वो सिधा इनको multiply कर तो 3.08 into 10 to the power 16 meter तीन गुणा 3.08 into 10 to the power 16 meter यह हमार पास कहला आता है एक पार्सेक तो यह हमने देख लिया परकास वर्स देख लिया पार्सेक देख लिया और खगोले मातरक देख लिया next आता हमार पास चंदरसेकर सीमा चंदरसेकर सीमा CSL चंदरसेकर लिमिट चंदरसेकर सीमा क्या कहलाती है वही चंदरसेकर सीमा के बारे में पहला पर्सन यह है अधिक्तम संभोव दर्युमान है इस बर्मान में अधिक्तम संभोव दर्युमान यानि कि maximum possible mass इससे ज़्यादा mass कि स्थी भी पिंड का नहीं हो सकता चंदर सेकर ने क्या खाता चंदर सेकर ये काता कि जैसे मालो कोई भी पिंड है जिसका द्रियोमान है उसके चारों और के कंड सभी उसे केंदर की तरफ आकरशित करके जोड़े रखते है पिंड जितना ज़्यादा बढ़ा हो जाएगा आकरशित उतना ही ज़्यादा हो जाएगा तो जैसे जैसे पिंड बढ़ा होगे तो आकरशित उसका बढ़ता जाएगा लेकिन यदि पिंड को और ज़्यादा बढ़ा दिया तो आकरशित इतना बढ़ जाएगा कि वो चूरा-चूरा होकर बिखर जाएगा जब चूरा-चूरा होकर बिखर जाएगा वो लिमिट है कि किस कितना दर्यमान होगा तो चूरा-चूरा होकर बिखर जाएगा उससे कहते हैं चंदर शेकर सिमा उस लिमिट को कहते हैं चंदर शेकर लिमिट यानि इन्होंने कहा यदी मानलो कोई पिंड है जिसका दर्युमान सूरिय के दर्युमान का 1.445 गुणा हो जाए तो वो पिंड एग्जिस्ट नहीं कर सकता वो पिंड बर्मान के अंदर नहीं रह सकता यानि कि अधिक्तम कहां तक रह सकता है इस लिमिट को क्रोस करते ही उस पिंड का आकर्शन बल इतना ज्यादा हो जाएगा के अंदर एक तरफ वो चूरा चूरा होकर विखर जाएगा ये सिमा कहलाती है चंदर सेकर सिमा में एक तो ये पूझा जाएगा दूसरा नाम क्या होत एंगस्ट्रोम क्या होता है एंगस्ट्रोम को हम इस परकार डिनोड करते हैं पहली बात ज्यान रखना है ये तरंग देदरी मापने की कही है वेव लेंग्थ तरंग देदरी मापने की कही है ये वेव लेंग्थ हम डिनोड करते हैं लेंडा से तो ये तरंग देदरी मापन रइस में और समय को टैन्स दिभल के सब्सक्राओं का प्रॉम्हारी है तो सलिए फर जो तरंग दे रहे हैं वह अतर आए जहां पर परकास का वेनरी की की टॉब्लाइट याननिखी फुरक्वेंसिग तो दिठ रहे हैं वह हमेसा एक और परसन आता है तरंग देदरी हमेसा आवर्ती के वितकरमानुपाती होता है यदि आवर्ती को बढ़ा होगे तो तरंग देदरी क्या हो जाएगा गड़ जाएगा और यदि आवर्ती गटेगी तरंग देदरी एक दूसरे के inversely proportional होते हैं with कर्मानोपाती होते हैं अब देख थे हम आगे के कुछ conversion next conversion हमारे पास क्या है उन conversion हो आप ध्यान से देखना है एक गज गज मदलब yard एक गज बराबर कितने fit होते हैं तीन foot एक foot बराबर होते हैं 12 इंच एक इंच बराबर होता है 2.54 सेंटी मिटर इसका मलब एक foot में 2.54 को बारे से गुणा करोगे तो 30.88 सेंटी मिटर आजाएगा आप ये भी लिख सकते हैं कि एक गज बराबर 0.91 मिटर और एक मिटर बराबर एक पॉइंट Jewelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelelel तो इस बात को आप ध्यान रखना है अब देखो बात करते हैं मील की और नाविक मील की लंब इम आपते हैं तो एक मील एक मील बरापर होता है 609 मीटर इडमीज क्यों हो गहाए 1.609 किलो मीटर नेक्स्ट एक होता है नाविक मील यहनी की नोटिकल मील एक नाविक मील बरापर होता है अठारे सो बावन मीटर अब एक बार जहां रखना है 609 मीटर होता है ना यह परसन एक बार यह पूछत गया था कितने गज होते हैं तो 3760 गज होते हैं यह ज्यान रखना एक मील बराबर 1760 गज यह शोड़े सो नो मेटर जबकि एक नाविक मील बराबर 852 मेटर होता है परसन आपके पास आजाता है इस परकार का 5 मेटर बराबर कितने इंच पांच मेटर बराबर कितने इंच इसी परकार का परसन आयो है वरक्स आप कैलकुलेस्न अंदर तो आपके पांच मेटर देख इसको सोल करते हैं इस्टेब इस्टेब मेरे जाओं पांच मेटर एक मिटर में आपके लिग होगे एक पॉइंट जीरो नो गज तो मिटर किसमें आप आपके पांच एनटू एक पॉइंट जीरो नो अब गज हैं और एक गज में कितने हैं पूट होता है तीन फूट से यहाँ पर आगये अब आपके पैस फूट आगये हमें क्ना इंच तो पांच इंटू 1.09 एनटू 3 इंटू एक पूट में कितने इंच होता हैं 12 इस परकार की होनी चाहिए बाग देने की नोबत ना है क्योंकि पॉइंट में आपका टाइम वेस्ट है तो चाहिए जिस परकार के परसन आए उसको मुल्टिकल नेचर में मुल्टिकल नेचर वाड़ा करने का ज्यान रखे तो पांच सबसे पहले मिट्र में बदल दिया फिर उस तर्फून में अभि इनको मैं करोगे यहलोंं कितने इंकल दाएंगे कि निच क्तने होते हैं नेक्स बारशन आजगे चार फुट बराबर कितने सेंटीमेटर तो आप एक फुट बराबर हम जानते हैं देगो चार फुट हैं तो चार फुट को आप ऐसे लिखते हैं तो यह जो माह आपने की कहई है यह लंबाई के लिए कहिए तो सारी लंबाई के कहिए है ध्यान रखना next जो हम कर रहे हैं दरियुमान के बारे हम कर रहे है दरियुमान मुद्ध को ध्यान रखना कि एक पॉंड बराबर होता है हमारे पास 16 आंज एक आंज बराबर होता है 28.35 गराम एक पॉंड बराबर 16 और एक आउंस बराबर होता 28.35 ग्राम नेक्ट जो बात है वो एक किलोग्राम बराबर 2.205 पॉंड और नेक्ट है कि एक पॉंड बराबर 0.4535 किलोग्राम यह सब आपको याद रखने ही पड़ेंगे एक मिट्रीक टन एक मिट्रीक टन एक मिट्रीक टन बराबर होता है 1000 किलोग्राम एक मिट्रीक टन में 10 क्यूंटल होता है और एक क्यूंटल में 100 किलोग्राम होता है तो हमार पास कितना हो जाएंगे वह 1000 किलोग्राम एक पॉंड बराबर 16 ऐंस होते हैं एक ऐंस बराबर 1825 ग्राम एक किलो ग्राम बराबर 2.205 पॉंड और एक पॉंड बराबर 0.453 पॉंड किलो ग्राम और एक मेटरिक टन बराबर 1000 किलो ग्राम यसी देटा हैं आपको याद रखने कन्वर्जन वाले next है हमारे पास आता है एक मीटर क्यूब यह घ्यान रखने हैं यह आपके पर मेत में बहुत बार काम आता है एक मीटर क्यूब बराबर हजार लिटर जबकि हजार सेंटिमेटर क्यूब बराबर एक लिटर एक मीटर क्यूब बराबर हजार लिटर होते हैं कि एघ जार डिक्षार बराबर कि उते हैं एक लिट्र होते हैं और ऑदर होते हैं हैं 2019 होजा होती है वह हमार पास एक हैटर के लाएगी हमां इस्टर पास हेटर कि बाद होता है एकड़ एक एकड़ एक एकड़ बराबर हो जाता है हमार पास 4840 वर्ग गज़ एक एकड़ बराबर हमार पास आ जाता है एक हेकड़ बराबर दो पॉइंट चार साथ एकड़ एक हेकड़ बराबर दो पॉइंट चार साथ एकड़ वर्ग आपको मैं तेमेटिक से कुण मल्टिपला ही करना है ठीक है ओके अब आता है एक बेरल बराबर होता है 158.98 लिटर जो की सम्तिंग सम्तिंग क्या हो गया है भई 159 लिटर 159 लिटर एक गेलेन बराबर दो होते हैं एक तो 3.785 यह यूएस पदती है और दूसर होता है 4.5 यह होता है यूके पदती तो समय आता है यूएस पदती में गेलेन का आंसर देना पड़ता है पार कि 4.5 लिटर होता है यह लिटर है इन कन्वर्जन को रखना आपको अराम से ध्यांस रखना पूरा कन्वर्जन को, कि आप कन्वर्जन किस परकार से सोल कर पा रहे हैं, ठीक है? अब देखो इसी चेप्टर के अंतरगत हमारे पास आती है, नेक्स्ट वीमा, तो वीमा को किस पर कर सोल करते हैं? वीमा यहनी कि डाइमेंश नहीं, डाइमेंश नहीं, वीमा, कि एम, ऐल, टी में जंडरली बड़े ब्रेकेट के अंदर होता है, वीमा, कि अम हमारे पास एंदर होता है, तो बड़े अक्सर लिकाता होता है, एमेल, टी, म कि होता है, मास, मास का मतलब क्या जाएगा भई, दरियोमान, L क्या है हमारे पास Length Length का मतलब आजाएगा लंबाई और T हमारे पास क्या हो जाएगा Time Time का मतलब आजाएगा समय अब देखो अलग-अलग राष्यों की समान विमा हो सकती है अलग-अलग राष्यों की समान विमा हो सकती है और एक राशे की दो विमा नहीं हो सकती, एक ही विमा होती है अलग लग राशे हों कि विमा क्या हो सकती है, समान हो सकती है CGS को MKS में बदला, MKS को APS में बदला, विमा कभी नहीं बदलती है विमा वही रहती है, विमा में कोई परिवरता नहीं आता है यानिकि मात्रकों का आपस में कन्वर्जन, यानिकि आपने Galen को लिटर बदल दिया कोई फड़क ने पूरता, वीमा आपके से मी रेती है, यह हमार पास Dimension यानिकि वीमा होती है मैं 1 by 1 करके आपको एक एक के करके सबसे पहले बहुत आसान वीमा छेतरफल की बात करते हैं छेतरफल क्या होता है लंबाई गुणा चोड़ाई लंबाई इंटू चोड़ाई अब देखो लंबाई इंटू चोड़ाई लंबाई किसमें मापी जाती है मिटर में और चोड़ाई भी किसमें मापी जाती है मिटर क्या यहां पर यहां किलोग्राम में लिखा हुआ है नहीं तो दरी गू हैव यहां पर देखो सब मेटर इंटूちょ泰ह Salam बिल्कुल नहीं तु करना है तो भाग फ़स्टर देगा जेनके यह सम्मझ माना सुरू हुआै अब देखो next करतें अगली विमा शुर्वा थ हुए यह संथा मानलों हमार पास गंणत हुए है गरननत विश्त को सूत्र फिजिक्स में वीमा निकालनी लिए सर आपको सूत्र तोने उट द्रिमान बटदा आइस्तर निसले आ एक बार किलोग्राम देख लो एक बार है नेक्स्ट है लंबई लंबई आई बिलकुल आई कितनी बार है तीन बार ठीक है कहाँ पर उपर एक नीच से नीच से तो उपर जाएगी घात क्या हो जाएगी माइनस का ती और समय बिलकुल नहीं आया तो यह आपके पास M1 L-3 T0 है नेक्स्ट है जैसे मान लोग आपको पूछा जाएं चाल का चाल की वही होती है जो वेक ही होती है चाल बराबर क्या होता वही दूरी बटा समय देखो दूरी किसम अपी जाती है बहीं मिटर में समय किसम अपा जाता है सेकेंड में अब देखो इसकी दर्युमान आया नहीं आया तो गात लगा तो 0 लंबाई बिल्कुल एक बार समय एक बार निच्छे उपर जाएगा तो माइनस का अब देखो यह जो आपके वीमा लिख नहीं है जहां पर 0 वाली पावर को लिखो या नहीं लिखो कोई प्रवाव नहीं पड़ता है इसलिए बहुत बार वाप्शन में यह मिलेगा और कई बार यह भी मिलेगा तो कोई सा भी देख रहने ज्यान से अब आता हमार पास next आता है समेग समेग की वही विमा होती है ज दरियुमान मास किसम होता है किलोग्राम है वे किसम होता है मिटर परती सेकेंड में मिटर परती सेकेंड में अब देखो एम वन यह क्यों हो गए मिटर एल वन समय नीच चे तूपर देगा तो टी माइनस वन यह हमार पास आगे समेग की जो समेग की वही होती है आगे की समे सब्सक्राइब याने इस पर कर आप किसी भी की किसी भी सिंख्या की विमाएं आप अराम से नोट कर सकते हैं लिख सकते हैं आपको इसमें विमा लिखने में ज्यादा तकलीब नहीं होने वाले बहुत इजी रहता है विमा लिखना आप कोई सापी लिखें जैसे मानलो हम कोई दूसरी ट्रम लेते हैं सिधा आपको पूचा यह कारियर कारinek हम कर देंगे बलो गुणा विस्तापन है विस्तापन है विस्तापन एक अलओ राजसेगा आप निकालो M1L2T-2 यह हमार पास किस कैया वहीं अरजा की तो np. यह किये वह हमार पास वीमा किसकी रह जाएगी उर्जा की तो वीमा किसी भी संग्या की निकलो बहुत इजी होती है एक और आ विमा देख लें आवेस की आवेस आवेस होता है Q Q बराबर होता I into T Q देखो I किसम आपजाता था भई Ampere में और T किसम मापजाता है Second में तो यह क्या जाएगा Ampere into Second अब देखो Q आजाएगा Ampere into Second और यहाँ पर विमा लिखो गए तो M0L0T1 Ampere को क्या लिखते है A कर आवेस की विमा तो यह हमार पास मेंला, मेंली, जो मात रखे आवेस इनका बगछा है तो इनने आप थोड़ा दियान से देखना जितनी भी विमा हमने नोट कि इन विमा को देखना इनकी विमा कि साइता से किसी दूसरी डाइमेंस नेनी विमा किस परकार ग्याद की जाती है उन्हें भी देखना हम next वीडियो में हम पढ़ेंगे मापन यानि कि measurement, measurement topic की demand काफी आई है तो इसके next वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे measurement, thank you